Hello friends, easy home remedy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपके लिए Oily skin के लिए बहुत ही अच्छा फेस पैक लेके आई हूँ, जो आप घर पे इजीली बना सकते हैं। वो है नीम का फेस पैक। फ्रेंड्स, अगर आप नीम का पाउडर ले लें तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आपको पाउडर मिल रहा तो आप क्या करें, नीम की पत्तियों को अच्छी तरह से, जो नीम की पत्तियाँ होती हैं उनको अच्छी तरह से सुखा के उसको पीस लें अच्छी तरह से। तो फ्रेंड्स, जो भी मैं होम रेमेडीज़ घर में बताती हूँ आपको, उसमें जहाँ आप कांच का इस्तेमाल करें, कांच की बॉल का या फिर प्लास्टिक का, उसमें मेटल का कोई भी इस्तेमाल मत करिए, वो फेस के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं मैंने प्लास्टिक की कटोरी ले ली है। तो बहुत ही अच्छा है ये फेस पैक बनाना। फ्रेंड्स, Oily skin वालों को तो आपको पता ही होगा कि जिनकी Oily skin का है उनकी क्या प्रॉब्लम होती है। तो Oily skin पे एक तो पिंपल बहुत जल्दी आते हैं, तो Oily skin वालों के लिए पिंपल तो जैसे वरदान है वैसी बात हो जाती है। तो आपने क्या करना है, एक तो ये पैक आपके फेस को जो ऑयल होता है उनको कंट्रोल करेगा, और दूसरा आपकी जो स्किन पे पिंपल है उनको जो जड़ से ख़त्म करेगा। फ्रेंड्स, बहुत ही इफ़ेक्टिव फेस पैक है ये। आपने थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है फ्रेंड्स। आपने ये मैंने ये छोटा चम्मच है प्लास्टिक का, मैंने ये दिया है। और इसमें फ्रेंड्स आपने थोड़ा सा गुलाब जल ऐड करना है। अगर आप गुलाब जल ना भी ऐड करें तो चलेगा फ्रेंड्स, स्किप भी कर सकते हैं। तो गुलाब जल मैंने एक चम्मच तकरीबन ऐड कर दिया है। आपने दूसरा तीसरा इंग्रेडिएंट लेना है दही। दही जितना आप खट्टा लोगे उतना ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो मैंने इसमें दो चम्मच दही के डाल दिए है फ्रेंड्स। इसमें और कुछ नहीं डालना आपने, बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। ये बहुत ही पिंपल वालों के लिए तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव फेस पैक है फ्रेंड्स। इसको आप ज़रूर ट्राई करके एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए फ्रेंड्स। जो भी मैं होम रेमेडी बना, बना बनाती हूँ, बताती हूँ आपको, उसको यूज़ करा करिए और फिर मुझे मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करा करिए फ्रेंड्स। तो मेरे friends easy home remedy channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल को तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए फ्रेंड्स। तो इसका ऐसा पैक बन जाएगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से मैंने इसको मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स। और आप ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स और हाथों से भी लगा सकते हैं, जैसे आपको कंफर्ट हो वैसे ही लगा सकते हैं इस पैक को। ये आपके जो स्किन पे जो ऑयल है वो उसको कंट्रोल करेगा और पिंपल के जो दाग धब्बे हैं उनको भी ख़त्म करेगा धीरे धीरे, और आगे पिंपल आने से भी ये रोकेगा। ये बहुत ही अच्छा फेस पैक है फ्रेंड्स फेस के लिए। तो ये मैंने ये वाला फेस पैक बनाने के लिए नीम का पाउडर इस्तेमाल किया। ये ऑर्गेनिक है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, प्योर है फ्रेंड्स। और इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं वहाँ से। तो आपको कोई भी या फिर अच्छा लगे तो वो नीम का पाउडर ले सकते हैं, या फिर आप घर में ही नीम की पत्तियाँ सुखा के उसका पेस्ट बना लें और उसको एक अच्छे सूखे कंटेनर में भर के रख लें। तो जब आपने फेस पैक बनाना हो तब ये यूज़ कर लें फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही अच्छा है फेस पैक है फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। आपके पिंपल जो होते हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे और पिंपल के निशान हैं वो भी धीरे धीरे चले जाएंगे, आगे पिंपल नहीं होंगे आपके फेस पे। तो Oily skin के लिए फेस पैक बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। अगर आपकी स्किन ड्राई है फ्रेंड्स, अगर फिर भी आपके पिंपल हो रहे हैं, कई कई बार होता है कि कई ड्राई स्किन होती है उनके भी आ जाते हैं, तो इसमें आप थोड़ा सा या फिर नारियल का तेल मिक्स कर लें। अगर नारियल का तेल नहीं है तो आप बादाम तेल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा दो से चार ड्रॉप तक, ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स। तो इस पैक को आपने हफ्ते में तीन बार यूज़ करना है और पंद्रह से बीस मिनट तक उन्हें फेस पे लगा के रखना है, बाद में नॉर्मल पानी से धो लेना है। तो आप देखेंगे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे फ्रेंड्स। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल इजी होम रेमेडी को सब्सक्राइब जरूर करिए फ्रेंड्स। तो साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके साथ आसानी से पहुँच सके। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।